नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे YouTube channel biology extra में। दोस्तों, एक बार फिर मैं हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ और आज का यह वीडियो होने वाला है online science quiz part two पर और आज का हमारा टॉपिक होगा Human Blood. दोस्तों, इस क्विज में मानव रक्त से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को शामिल किया गया है, जिसमें प्लाज्मा, रक्त कणिका, रक्त निर्माण तथा अन्य महत्वपूर्ण तथ्य शामिल हैं। यह तथ्य प्रतियोगी परी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे प्रतिभागियों, अध्ययनरत छात्रों एवं विज्ञान में रुचि रखने वाले सभी व्यक्तियों के लिए महत्वपूर्ण होगी। दोस्तों, प्रतियोगी परीक्षाओं में साइंस से संबंधित कई प्रश्न आते हैं। यह क्विज आपको उपलब्ध कराता है महत्वपूर्ण प्रश्नों का संग्रह। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखिए, इस साइंस क्विज को अटेम्प्ट कीजिए और अपनी तैयारियों को पुख्ता कीजिए। दोस्तों, इस वीडियो को देखने से पहले मैं चाहूँगा कि आप मेरी Website www.biologyextra.com पर विजिट कीजिए और इससे रिलेटेड आर्टिकल को पढ़िए। जैसे ही आप उस आर्टिकल को पढ़ेंगे, आपसे यह क्विज़ आसानी के साथ हल होगा। तो चलिए दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं हम इस क्विज़ को और देखते हैं कि किन महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस क्विज़ में शामिल किया गया है। दोस्तों, हमारा जो सबसे पहला सवाल है कि आरबीसी की संख्या में वृद्धि हो जाने को कहते हैं। आरबीसी की संख्या में वृद्धि हो जाने को क्या कहा जाता है? तो आरबीसी की संख्या में वृद्धि हो जाने को कहा जाता है पॉलीसाइथेमिया। याद रखिएगा, पॉलीसाइथेमिया। यहाँ पर जो एनीमिया शब्द है वह आरबीसी की कमी को दर्शाता है। वहीं इलेक्ट्रोफोरेसिस जो है वो एक आ, कहना चाहिए टेक्निक है। इरिथ्रोपोएसिस रक्त के निर्माण की प्रक्रिया है। वहीं पर अगर आप देखें दूसरा क्वेश्चन, रक्त नलिका में रक्त को जमने से रोकने का कार्य किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा हिपेरिन। मास्ट कोशिकाओं के द्वारा हिपेरिन का सिक्रेशन किया जाता है और यह हिपेरिन रक्त नलिका में रक्त को जमने से रोकने का कार्य करता है। क्वेश्चन नंबर तीन की बात करें, श्वेत रक्त कणिकाओं की आयु होती है, डब्ल्यूबीसी की आयु होती है, आपके ऑप्शंस दिए हैं पंद्रह से बीस दिन, एक से चार दिन, तीस से चालीस दिन और सौ से एक सौ बीस दिन। तो इसका सही जवाब है एक से चार दिन। क्वेश्चन नंबर चार की बात करें, मनुष्य के रक्त समूह में भिन्नता का कारण क्या है? दोस्तों, मनुष्य के रक्त समूह में भिन्नता का कारण है आरबीसी की प्लाज्मा मेम्ब्रेन में पाई जाने वाली ग्लाइकोप्रोटीन, जिसको हम एंटीजन भी कहते हैं। तो इसका सही आंसर होगा glycoprotein oblique antigen. Next question है, मानव रक्त का पीएच होता है। दोस्तों, मानव रक्त का जो पीएच है वो लगभग सात दशमलव चार के बीच होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मनुष्य में वयस्क अवस्था में लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? मनुष्य में वयस्क अवस्था में लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण जो है वो अस्थि मज्जा में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जीव विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत रक्त का अध्ययन किया जाता है क्या कहलाती है? आपके ऑप्शंस है इथोलॉजी, यूजेनिक्स, हेलमेंथोलॉजी और हिमेटोलॉजी। तो इसका सही जवाब है हीमेटोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें कि रक्त का थक्का बनाने के लिए अनिवार्य प्रोटीन कौन सी है, इसमें ऑप्शंस दिए हैं फाइब्रिनोजेन, पेप्सिन, प्रोरेनिन और इनमें से कोई नहीं। और इसका जो सही जवाब है वो है फाइब्रिनोजेन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसका केंद्रक घोड़े के नाल के आकार का होता है? भाई घोड़े के नाल के आकार का जो केंद्रक है वह होता है मोनोसाइट्स का। मोनोसाइट्स जो है वह डब्ल्यूबीसी का एक प्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आरबीसी का जीवन काल होता है। आरबीसी का जो जीवन काल होता है वह 100 से 120 दिन का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जब कभी ब्लड प्लेटलेट्स या थ्रोम्बोसाइट की संख्या में कमी हो जाती है तो यह स्थिति क्या कहलाती है? भाई ब्लड प्लेटलेट्स की संख्या में कमी हो जाने की स्थिति जो है थ्रोम्बोपेनिया कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, रक्त समूह एबी में एंटीजन पाया जाता है। रक्त समूह एबी में एंटीजन जो है वह एंटीजन एबी ही पाया जाता है। वहीं पर क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए कि आरबीसी का निर्माण भ्रूणीय अवस्था में कहाँ होता है? आपके ऑप्शंस हैं फेफड़े, अस्थि मज्जा, यकृत एवं प्लीहा या इनमें से कोई नहीं। और इसका सही जवाब है यकृत एवं प्लीहा। रक्त समूह ओ को सर्वदाता कहते हैं क्योंकि इनमें एंटीजन बी पाया जाता है, एंटीजन ए और बी दोनों पाया जाता है, इनमें कोई एंटीजन नहीं पाया जाता है या इनमें से कोई नहीं। और इसका सही जवाब है इनमें इनमें कोई एंटीजन नहीं पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, लाल रुधिर कणिका का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? दोस्तों लाल रुधिर कणिका का कब्रिस्तान जो है वो यकृत को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, रक्त का थक्का बनने में समय लगता है। आपके ऑप्शंस दिए हैं दो से पाँच मिनट, बीस से पच्चीस मिनट, एक मिनट से कम समय और दस से पंद्रह मिनट। दोस्तों रक्त का थक्का बनने में लगभग दो से पाँच मिनट का समय लगता है। क्वेश्चन नंबर अगर हम सत्रह की बात करें, कणिका विहीन श्वेत रक्त कणिकाएं हैं, कणिका विहीन श्वेत रक्त कणिकाएं, तो ये है इसका आंसर है लिम्फोसाइट। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, मानव शरीर में रक्त होता है।
आपके ऑप्शन है शरीर के कुल भार का सात प्रतिशत, शरीर के कुल भार का दस प्रतिशत, शरीर के कुल भार का चार प्रतिशत या इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है कि एक स्वस्थ मनुष्य में शरीर के कुल भार का लगभग सात प्रतिशत रक्त होता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखें कि ब्लड क्लॉटिंग के लिए जिम्मेदार कारकों की संख्या कितनी होती है। ब्लड क्लॉटिंग के लिए जिम्मेदार कारकों की संख्या होती है तेरह। रक्त का लाल रंग क्यों होता है? और इसका भाई सभी को जवाब मालूम होता है और इसका सिंपल सिंपल सा कारण है हीमोग्लोबिन के कारण। हीमोग्लोबिन में हिम नामक हिम के कारण, तो इसका सही जवाब क्या है? हीमोग्लोबिन के कारण। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, निम्न में से किसमें केंद्रक युक्त आरबीसी पाई जाती है? भाई हाथी, मनुष्य, बंदर या ऊँट। और इसका सही जवाब है ऊँट और लामा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यूनिवर्सल रेसिपिएंट रक्त समूह है, सार्वत्रिक ग्राही रक्त समूह है। इसका सही जवाब आपको मालूम होगा ए बी। देखिए संरचनात्मक रूप से रक्त किसका बना होता है? अगर हम संरचनात्मक रूप से रक्त की बात करें तो यह दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, प्लाज्मा और रक्त कणिका। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, यदि माता का रक्त समूह ए तथा पिता का रक्त समूह ओ हो तो बच्चों के संभावित रक्त समूह हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं भाई? भाई ओ और ए। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, मायोजेनिक हृदय पाया जाता है। आपके ऑप्शन है मनुष्य, आर्थ्रोपोडा, एनालिड्स या मछली। और इसका सही जवाब है मनुष्य। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने इन 25 प्रश्नों को हल किया है। अब इसके हम देखते हैं कि इनके सही जवाब क्या है और लगभग हमने पूरे सही जवाबों को हल किया हुआ है। तो इसमें देखिए आरबीसी की संख्या, ये सारे के सारे जो जवाब हैं वो हमारे सही हैं, कहीं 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 कोई गलती नहीं है। अगर आप इस पूरे के पूरे प्रश्नों को अगर देखें तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और इन पूरे प्रश्नों को हल करने में हमको साढ़े छः मिनट का समय लगा हुआ है। उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको यह प्रश्न पसंद आएंगे। इन इस क्विज को दोबारा से हल करने के लिए आप Website पर विजिट कर सकते हैं। मेरी Website का नाम आपको पता ही है, W W dot biology extra dot com पर। और हर बार आपके लिए प्रश्नों का ये जो क्रम है वो बदल जाएगा, आंसर का क्रम बदल जाएगा, जिससे कि आप बार-बार इन प्रश्नों को हल करके अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी को पुख्ता कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करूंगा कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा। यदि यह वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।